Hello guys, this is Keshav, you are watching me on Design2Brothers. Guys, आज की वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं funny caricature इफेक्ट, वो भी photoshop में। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं लेके आता रहता हूँ creative videos about graphic designing and digital marketing tools.
दोस्तों सबसे पहले अपनी इमेज को photoshop में ओपन कर लीजिए। दोस्तों कोई भी caricature बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान देना है, वो है आपकी इमेज सिलेक्शन। जी हाँ, इमेज सिलेक्शन। caricature को मोस्टली फ़नी वे में प्रेजेंट किया जाता है, तो मेक श्योर कि आपकी जो इमेज है वो थोड़ी सी फ़नी लुक में हो, ताकि आपका caricature जो है वो एकदम मस्त वाला बने। तो आगे बढ़ते हैं अपने tutorial में। मैंने अपनी इमेज की एक डुप्लीकेट लेयर क्रिएट कर ली है एंड अब हम कैमरा रॉ फिल्टर में एडिट करेंगे अपनी इमेज को। मुझे बेसिकली अपनी इमेज में हाइलाइट्स एंड शेडोज़ को करेक्ट करना था, बट मैं अपनी इमेज में थोड़ा-थोड़ा सारी सेटिंग्स को चेंज कर रहा हूँ एंड, uh, अपनी इमेज को आप अपने अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हैं, जैसी भी आपकी नीड हो, जैसी भी आपकी इमेज की रिक्वायरमेंट हो। तो कैमरा रॉ में थोड़े से चेंजेस करने से हमारी इमेज में काफ़ी इन्हेंसमेंट हुई है और हमारी इमेज देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। अब हम अपनी इमेज को caricature बनाने के लिए लिक्विफाई करेंगे एंड लिक्विफाई में आपके सामने एक पैनल ओपन हो जाएगा जो कि कुछ इस तरह का दिखेगा। दोस्तों इसमें सबसे ऊपर हमारे पास फेस अवेयर लिक्विफाई दिया हुआ है एंड अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी इमेज की नीड के अकॉर्डिंग प्ले करना है, जैसे आइज़ का साइज़, आइज़ की हाइट, विड्थ एंड लास्ट में आइज़ टिल्ट। मैं लिटरली यही बोलूँगा आपको, अगर आपको कुछ भी सीखना है तो विदाउट एक्सपेरिमेंट के आप नहीं कर सकते, इसलिए आपको ऑप्शंस को प्ले करना होगा यहाँ पर एंड अपनी इमेज के अकॉर्डिंग जैसा आपको सूटेबल लगे वैसा आप इसको बना सकते हो। अब नीचे हमारे पास नोज़ को एडिट करने के लिए भी ऑप्शन है, जैसे nose height and nose width. तो आप हर ऑप्शन को प्ले करके देखिए, जो आपको बेस्ट लगे आप वैसे ही क्रिएट कीजिए।
अब उसके बाद माउथ को एडिट करने के लिए भी हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे smile, upper lip, lower lip, mouth की विड्थ, माउथ की हाइट एंड मुझे पर्सनली अपने मॉडल के फेस को थोड़ा सा बड़ा करना है, मैं उस अकॉर्डिंग एडिट कर रहा हूँ अपनी इमेज को। आप सारी सेटिंग्स मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप कुछ ना समझ आए तो आप वहाँ से वीडियो को पॉज करके भी सेटिंग्स को देख सकते हैं। अब सबसे लास्ट में हमारे पास फेस शेप नाम से एक पैनल है। ये काफ़ी गेम चेंजर है गाइज। इसमें फोरहेड एंड चिन हाइट मुझे पर्सनली सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग एंड फ़नी लगता है। इसको अप्लाई करने से हमारा फेस एकदम से ही काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाता है। एंड उसके बाद jaw line and face width नाम से जो ऑप्शंस हैं आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों हमारे मॉडल के फेस में हमने ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए हैं, तो अब हम फॉरवर्ड रैप टूल को यूज़ करके मैनुअली अपने फेस को लिक्विफाई करेंगे। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह का caricature इफेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, उस अकॉर्डिंग आप अपनी इमेज को एडिट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं फेस के एजिस को थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, जिससे फेस और बड़ा हो जाएगा, जो कि देखने में एक कार्टून इफेक्ट देगा। हमारे पास caricature तो बन गया है, अब हम इसे ऑयल पेंट का इफेक्ट देंगे जिससे ये और ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देगा। उसके लिए सिंपली गूगल पर जाके टाइप करेंगे oil paint action for Photoshop free download, तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। मैं यहाँ पर Photoshop ड्रीम वेबसाइट का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दिया है, आप वहां से जाकर डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। हमने ऑयल पेंट का एक्शन डाउनलोड तो कर लिया है, अब हम इसे इंस्टॉल करेंगे। तो इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले Photoshop में अपने एक्शन पैनल को ओपन कर लीजिए एंड राइट साइड पर सबसे ऊपर दिए हुए सिंबल पर क्लिक करके लोड एक्शंस पर क्लिक कीजिए एंड जो एक्शन आपने डाउनलोड किया है उसे सिलेक्ट कीजिए। दोस्तों आपका काम हो गया। अब आपके एक्शन पैनल में जो ऑयल पेंट का एक्शन शो हो रहा है, मैं इसे अप्लाई करके दिखाने वाला हूं। तो उसके लिए सिंपली हम प्ले बटन पर क्लिक करेंगे।
तो जितनी देर एक्शन लोड हो रहा है आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों हमारा एक्शन जो है वो कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं हमारे पास लेयर्स में पेंटिंग का एक फोल्डर बन गया है जिसमें filter effects and oil painting की लेयर्स हमें दिख रही हैं। फिल्टर इफेक्ट्स की लेयर को मैंने डिलीट कर दिया है क्योंकि मुझे पर्सनली कलर्स कुछ खास नहीं लग रहे थे, बट आप, अ, रिजल्ट देखो, टोटली माइंड ब्लोइंग है। तो मैं यही बोलूँगा कि आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस इफ़ेक्ट को।
दोस्तों learn photoshop 2021 with easiest methods का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आपको यहाँ भी शो कर रहा होगा, तो आप जाइए, सारी की सारी वीडियोस देखिए। सारी की सारी वीडियोस बहुत ही क्रिएटिव हैं, बहुत ही अमेजिंग हैं। अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प होगी। और बाकी कंटेंट के जैसे मेरी वीडियोस में मैं कोशिश करता हूँ कि मेरी वीडियोस बिना टाइम वेस्टेज के हों। अगर आप बाकी कंटेंट देखेंगे तो बाकी ट्यूटोरियल वीडियोस बहुत ही लंबी लंबी होती हैं, तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि मेरी वीडियोस छोटी से छोटी रहें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट सीखने को मिले। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।